हेलो भाई, स्वागत है आप सभी का Yuvi Saini की एक नई वीडियो में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Hyundai Creta E diesel base variant का रिव्यू और अगले वीडियो में ओनरशिप रिव्यू भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले इस गाड़ी की बात करते हैं तो ये 2020 लोट की कार है तो इसमें आपको कुछ फीचर ऐसे देखने को मिल जाते थे जो अब नई वाली क्रेटा बेस मॉडल में नहीं मिलते। जैसे कि आपका एक तो ये जो फेंडर पे ओ है, वो वहाँ नई वाली गाड़ी में आते हैं, इसमें आपको ओ पे देखने को मिल जाते हैं। और इसमें आपको देखने को मिल जाता था टीपीएमएस का फीचर भी, और भी छोटे मोटे फीचर आपको देखने को मिलते थे, और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओ मिलते हैं इसमें। तो सबसे पहले इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफ़ाइल से शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो आपको कुछ ऐसी ब्लैक कलर तो वैसे ही कितना अच्छा लगता है देखने में अगर हम व्हाइट से कंपेयर करते हैं। हालाँकि थोड़ी सी मेंटेनेंस की आपको ज़्यादा लग सकती है, बट वैसे स्टांस काफ़ी अच्छा है ब्लैक कलर का। तो यहाँ पे आपको Hyundai का लोगो मिलता है, कुछ ऐसी ग्रिल मिलती है आपको। और गाड़ी में देखो कुछ ऐसा 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, काफ़ी ऊँची आपको ये गाड़ी मिलती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे कुछ आपको हेलोजन बल्ब मिलेंगे और यहाँ पे आपके टर्न इंडिकेटर गाड़ी के देखने को मिल जाते हैं। तो सामने से कुछ ऐसी दिखती है आपकी Hyundai Creta। यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलते हैं। अब साइड प्रोफ़ाइल की बात करें गाड़ी के तो कुछ ऐसी दिखती है आपकी क्रेटा। सब फोर मीटर में नहीं आती, बड़ी गाड़ी है ये, तिरतालीस सौ एम एम के लगभग इसकी लेंथ है, तो काफ़ी बड़ी बड़ी देखने में गाड़ी लगती है। टायर प्रोफ़ाइल की बात करें तो इसमें आपको 16 इंचेस के व्हील मिलते हैं, इनका प्रोफ़ाइल है दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह। तो प्रोफ़ाइल भी सही है गाड़ी का, हालाँकि ऊपर वाले मॉडल में आपको 17 इंचेस तक ऑफ़र कर देती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे ओ आर वी एम पे इंडिकेटर देखने को मिलेंगे, ऊपर कुछ ऐसी रूफ रेल्स मिलेगी और यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना मिलेगा। रियर प्रोफ़ाइल की गाड़ी की बात करें तो पीछे से कुछ ऐसी दिखती है आपकी क्रेटा, कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग लाइट देखने को मिलेगी, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो पीछे से कुछ ऐसी लुक है, यहाँ पे आपको क्रेटा की बैजिंग मिल जाएगी और यहाँ पे आपको ये आफ्टर मार्केट लगवा रखा है जो गाड़ी में रिवर्स पार्किंग कैमरा है। तो अब गाड़ी के अंदर चल के और देख लेते हैं गाड़ी क्या कुछ हमें ऑफ़र कर देती है। और गाड़ी का रूफ रेल जो लगवा रखी है एक्सेसरीज का पार्ट है और ये शार्क फिन एंटीना भी। तो अब गाड़ी के अंदर चलते हैं और की कुछ ऐसी मिलती है, आप देख लो आई ट्वेंटी जैसी मिलती है, लॉक अनलॉक का ऑप्शन मिलेगा और इससे आप बूट खोल सकते हैं गाड़ी का। तो अब गाड़ी के अंदर चलते हैं। उससे पहले ड्राइवर साइड डोर की बात करें गाड़ी के तो आपको कुछ ऐसा डोर देखने को मिलता है।
यहाँ पे आपको power window one touch down नहीं मिलती, ना ये वन टच अप है। और ये देखो आप, इसमें आपका एडजस्टेबल ओ देखने को मिलते थे। फोल्डेबल अब तो यहाँ पे देने लग गए हैं बेस मॉडल में, जो कि काफ़ी गलत बात है Hyundai की। ये चारों पावर विंडो आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको बोतल होल्डर मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा खासा स्पेस है गाड़ी का। और अंदर चलते हैं हम गाड़ी के। तो ये हम गाड़ी के अंदर आ गए हैं, ये देखो आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। अगर हम गाड़ी के हाइट की बात करें तो आप काफ़ी हाइट पे बैठते हैं और विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है, बोनेट आपको विजिबल होता है, आप देख सकते हैं। स्टेयरिंग व्हील की बात करें तो कुछ ऐसा स्टेयरिंग व्हील है गाड़ी में, यहाँ पे आपको कोई स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल नहीं मिलते इसमें। और गाड़ी के इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की बात करें तो कुछ ऐसा मिलेगा, यहाँ से आप उसको स्विच कर सकते हैं। इसमें आपको लाइव स्पीड दिखा देगा, एवरेज एवरेज देखो कितना अच्छा दे रही है गाड़ी। और इसमें आपको ड्राइव इन्फो सब आपको इसमें देखने को मिल जाता है। टेम्परेचर भी दिखा देता है, गाड़ी चली है मात्र चौबीस हजार छह सौ पिछहत्तर किलोमीटर। और यहाँ पे आपको छह हजार तक की मार्किंग मिलेगी, 240 तक का स्पीडोमीटर में मिलेगा। और जो फ्यूल गेज है और जो इंजन टेम्परेचर है गाड़ी का, वो भी आपको नीडल वाला देखने को मिलता है, एनालॉग। तो ऐसा कुछ आपका ये डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे ब्लैक कलर का ट्रीटमेंट और यहाँ पे बेज कलर का, हालांकि ये प्लास्टिक है, इसमें स्टिचिंग स्टाइल के लिए दे रखी है। काफी अच्छा देखने में लगता है ये, काफी एयरी फील आती है अगर आपका बेज और ब्लैक कलर का डैशबोर्ड है तो। ऐसी कुछ एसी वेंट्स मिलेंगे आपको। और ये आफ्टर मार्केट लगवा रखी है, जो इसकी टच स्क्रीन है, इसमें आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा भी देखने को मिल जाता है। ये देखो कुछ ऐसी क्वालिटी है इसकी। और गियर लीवर की बात करें तो ये आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है, डीजल है ये वेरिएंट जो है गाड़ी का। और ये आपको कुछ ऐसा म्यूजिक सिस्टम मिलता है। इसकी बात करें तो ये आफ्टर मार्केट लगवा रखा है, सही रिस्पॉन्स है इसका, काफ़ी बड़ी टच स्क्रीन है, इसमें आप एक्सेस कर सकते हैं गैलरी वगैरह, अपनी ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं आपका इसमें, और मैप भी आप इसमें अपना ऑपरेट कर सकते हैं। मैनुअल एसी आपको देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा एसी इसका आपको फील होगा, कूलिंग काफ़ी अच्छी कर देता है। नीचे की तरफ यहाँ पे आपको देखो कितना ज़्यादा अच्छा स्टोरेज स्पेस मिलता है, यहाँ पे अपना फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। एक 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट आपको इसमें देखने को मिलता है। और कुछ ऐसी फिनिश मिलेगी गियर लीवर के चारों तरफ आपको। यहाँ पे दो कप होल्डर मिलेंगे और ये ऐसा कुछ आर्म रेस्ट है, एडजस्टेबल नहीं है ये। और नीचे आपको स्पेस भी देखने को मिल जाता है इसमें। ग्लव बॉक्स की बात करें तो डिसेंट साइज है, काफी अच्छा ग्लव बॉक्स आपको देखने को मिलता है। कंडक्टर साइड भी आपको अच्छी खासी स्टोरेज स्पेस देखने को मिल जाती है। फ्रंट सीट्स की बात करें तो काफी कंफर्टेबल सीट्स हैं गाड़ी का, अंडर थाई सपोर्ट भी काफी अच्छा है और जो साइड बोल्स्टरिंग है वो भी गाड़ी की काफी अच्छी है। एडजस्टेबल रियर हेडरेस्ट मिलते हैं आपको इसमें और यहाँ सन ग्लास होल्डर भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है और इसमें एलईडी लाइट लगवा रखी है। इस तरफ आपको एक वैनिटी मिरर मिलेगा।
इस तरफ़ आपको एक टिकट होल्डर भी देखने को मिल जाता है गाड़ी में। तो फ्रंट से ये कुछ ऑफ़र करते हैं आपकी Hyundai Creta बेस वेरिएंट खास तौर से ये 2020 वाला, और इसमें आपको अच्छे फीचर भी देखने को मिल जाते थे जो अब नई वाली क्रेटा मिस कर देती है। तो पीछे चल के और स्पेस देख लेते हैं गाड़ी में कैसा है। यहाँ पे आपको हेडलाइट लेवलर का स्विच देखने को मिल जाता है और इस तरफ़ आपको एक डेड पेडल भी देखने को मिल जाएगा गाड़ी में। तो पीछे चल के और बता देता हूँ मैं आपको स्पेस कैसा है गाड़ी में। तो ये मैं पीछे आ गया हूँ, देखो, सबसे पहले लेग रूम की बात करें तो इस सीट मैंने पूरी पीछे कर रखी है और मेरी हाइट अराउंड फाइव इलेवन तो भी मुझे इतना स्पेस मिल रहा है। अगर मैं इस तरह बैठ के दिखाऊँ आपको तो स्पेस कुछ ऐसा मिलता है, काफ़ी अच्छा स्पेस गाड़ी हमें ऑफ़र कर देती है। ये देखो, कितना अच्छा स्पेस मुझे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको रियर एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं और यहाँ पे आप अपना फ़ोन वगैरह भी रख सकते हैं। और पावर विंडो की स्विच आपको देखने को मिल जाएँगे। और ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आप फ़ोन हाथ आराम से रख सकते हैं। काफ़ी कंफर्टेबल पोजीशन रहती है। यहाँ पे आपको स्पीकर प्लेसमेंट मिल जाएगी। यहाँ पे भी आपको एक वन लीटर बोतल होल्डर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे ये सीट कवर लगवा रखे तो इसमें मैगजीन होल्डर भी है। और पीछे से भी आपको दो कलर का ट्रीटमेंट मिलेगा। ये वाला बेज और ब्लैक का। तो कुछ ऐसा कैबिन पीछे से दिखता है Hyundai Creta का। काफ़ी अच्छी देखने में लगती है गाड़ी और काफ़ी एयरी कैबिन है गाड़ी का। ऊपर की तरफ़ आपको यहाँ पे कैबिन लाइट भी गाड़ी में देखने को मिल जाती है। और चारों आपको यहाँ पे तीनों तरफ़ ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाएँगे विद कोट हुक। इस तरफ़ मिलता है आपको एक कोट हुक का फ़ंक्शन, इस तरफ़ नहीं मिलेगा। और पीछे की तरफ़ बात करें हम तो यहाँ पे आपको एडजस्टेबल नहीं मिलते जो इस गाड़ी के रियर हेड रेस्ट है। और स्पेस की बात करें तो यहाँ पे आप तीन बंदे आराम से बैठ सकते हो। काफ़ी चौड़ी सीट्स हैं गाड़ी की, काफ़ी अच्छा आपको इसमें स्पेस देखने को मिल जाता है। और ये देखो, काफ़ी कुशनी सीट्स हैं गाड़ी की, अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। रियर एसी वेंट्स भी एक काफ़ी अच्छी बात है, अच्छा टच दे देती है ये और काफ़ी जल्दी कूल कर देती है गाड़ी को। और अगर हम गाड़ी के बूट के बारे में बात करें तो बूट की और बात कर लेते हैं, गाड़ी में कैसा बूट है। तो ये देखो कितना अच्छा खासा बूट स्पेस मिलता है आपको, काफी वाइड है ये। और इस तरफ आपको स्टोरेज स्पेस मिलेगी, एक हुक भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपको एक बूट लाइट भी देखने को मिल जाती है। और ये पार्सल ट्रे है कुछ ऐसी गाड़ी की, काफी अच्छा बूट है, आप फैमिली के साथ ट्रिप आराम से कर सकते हैं बिना लगेज की टेंशन ली है, क्योंकि काफी अच्छा स्टोरेज स्पेस मिलता है आपको इस गाड़ी में। तो ये कुछ ऑफर कर देती है आपकी Hyundai Creta। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और Yuvi Saini चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।